हाय फ्रेंड्स, क्वेश्चन देखते हैं। The radii of two circles are 8 centimetre and 6 centimetre. Find the radius of the circle having area equal to the sum of the areas of the two circles. देखो क्वेश्चन कर रहा है, दो सर्कल है और उस दोनों सर्कल का जो रेडियस है 8 सेंटीमीटर है एंड 6 सेंटीमीटर है, और इस दोनों सर्कल की जो एरिया है, इस दोनों सर्कल की एरिया का जो सम है वह तीसरे सर्कल के एरिया के इक्वल है। ठीक है, तो कह रहा है जो तीसरा जो थर्ड जो सर्कल है उसका रेडियस क्या होगा। ठीक है, तो चलो मान लेते हैं हमारा एक सर्कल यह है जिसका रेडियस आर वन है। ठीक है, एक सर्कल है जो कि क्या है, जिसका रेडियस आर टू है। ठीक है, आर वन जो कितना है 8 सेंटीमीटर और ये कितना है 6 सेंटीमीटर, और एक तीसरा, और इस दोनों एक तीसरा सर्कल है। ठीक है, एक तीसरा सर्कल है, एक तीसरा सर्कल है जिसका जो एरिया है इस दोनों सर्कल की एरिया के सम के इक्वल है। ठीक है, तो देखो ये तीसरा सर्कल है, इसको मान लेता हूं आर थ्री, इसी आर थ्री का वैल्यू आर थ्री को फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो देखो इस दोनों को एरिया को, एरिया को सम जो है इक्वल होगा थर्ड सर्कल के। ठीक है, तो देखो एरिया, एरिया इसका फॉर्मूला क्या होगा, ये भी एक स्टेटमेंट लिख दूं, area of first circle, area of second circle, then area of third circle. लिखने की कोई जरूरत नहीं, सिंपली इसका फॉर्मूला पुट करो। फर्स्ट सर्कल एरिया क्या होगा, पाई आर आर वन स्क्वायर। देखो इस सर्कल का एरिया क्या होगा, pi R square, pi R one square, और इस सर्कल क्या होगा, पाई आर टू का स्क्वायर इक्वल टू इसका क्या होगा, पाई आर थ्री का स्क्वायर। ठीक है, देखो इस दोनों में क्या है, पाई है, पाई को कॉमन कर लेता हूं, then R one square plus R two square equal to pi R three का स्क्वायर। देखो दोनों साइड पाई है, तो अगर इस पाई को आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या होगा, डिनोमिनेटर में आ जाएगा, या डिनोमिनेटर में कैंसिल हो जाएगा। इससे अच्छा हम यहीं पे इसको कैंसिल कर देता हूं। ठीक है, देखो R one and R two का वैल्यू जो है ऑलरेडी क्या है, गिवन है क्वेश्चन में। आर वन का वैल्यू कितना, 8 centimetre, that means 8 square plus R two कितना है, six, six square equal to R three का स्क्वायर। ठीक है, तो 8 का स्क्वायर कितना होता है, 64, 6 का और thirty six equal to R three का square. Sixty four and thirty six का सम कितना होगा, आपका हो जाएगा hundred equal to R three का स्क्वायर, ठीक है। Hundred equal to R three, देखो इस साइड स्क्वायर है तो स्क्वायर को जब इक्वल के इस साइड लाते हो या इक्वल के इस साइड ले जाते हो तो क्या होता है, स्क्वायर रूट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो हंड्रेड का स्क्वायर रूट क्या होता है, हंड्रेड का स्क्वायर रूट टेन होता है, ठीक है। तो आर थ्री का वैल्यू कितना आ गया, टेन आ गया, ठीक है। तो आपसे क्या रेडियस ऑफ सर्कल कितना हुआ, the radius of circle, circle is ten centimetre, okay. तो प्लीज दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे और आपके लिए अगर हेल्पफुल है तो प्लीज चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज जरूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है। Okay, thank you friends.